नॉलज हिंदी मी को सब्सक्राइब किजिए और न्यूव विडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकान भी डबाएए आज के दिन पर जर्मन एनलिटिकल केमिस्ट फ्रीडल फर्डिनान रांज के दो सब पचीसवे जनम दीन पर गूगल डूडल लगाकर उन्हें समानित किया गया है ये जर्मनी के एक महान रसायन विज्ञानिक केमिस्ट थे, जिन्होंने रसायन विज्ञान में उप्योग होने वाली पेपा क्रुमेटोग्राफी विधी का अविश्कार किया। फ्रीडल फर्डिन आंड रांज का जनमाट फरफरी 1795 में हिंबग जर्मनी में हुआ था, इनके पिता एक पादरी थे। बुझपन से ही फ्रीडली फर्डिन आंड रांज को रसायन विज्ञान में रुची थी, और जब वे किशोर थे तो उन्होंने प्रयोग करना शुरू क दिया था, एक बार इनके एक प्रयोग के दोरान इनकी आखों में बेला डोनार की कुछ बुंदे चली गई जिससे इनकी उतली कमजोर पड़ गई, सन 1819 में फ्रीडल फर्डिन आंड रांज ने मेडिकल के डिग्री जेना विश्वविद्याले से पूरी की, जेना रायन अग्या और आविशकारक जोहान वोल्फ केंग डोब्रेनेर के तहत अध्यान किया था, इसके बाद इन्होंने वलन विश्वविद्याले में दाखिला लिया और यहां से 1822 में रासायन विज्ञान में डाक्टरेट की डिग्री पूरी की, रासायन विज्ञान में ड दुर नामक एक जगह पर स्थेत्र सायन फेक्टरी में काम करने के लिए ब्रेसलॉंग विश्वविद्याले करना से प्रोफेसर के पद छोड़ दिया, पच्चीस वर्ष यह रिसायन अग्या से प्रभावित होकर, जोहान वोल्फ केंग वान गोईत ने फ्रीडलफर्ड इ प्रीम्स का एक बैक सौपा और सुझाब दिया कि वह उनके रासायन एक श्रिंगार का विश्रेशन करें, इसके तुरंत बाद, रुंगे ने सक्रिय तत्व को अलग कर दिया जिसे हम आज कैफीन के रूप में जानते हैं, फ्रीडलफर्ड इनान ड्रांच ने 1950 में एक पु अलग किया जा सकता है, इस विदी द्वारा कई प्रकार की तत्व को जो एक साथ अच्छी तरह से मिले हुए हो उन्हें भी आसानी से सबको अलग-अलग किया जा सकता है, फ्रीडलफर्ड इनान ड्रांच के द्वारा किये गए अविश्कार में कुनन, जिसका उप्योग मल मालेरिया के इलाज में दवाई के रूप में किया जाता है, अविश्कार भी शामिल था, इसके आलावा जगंदर के रस से चीनी निकलना भी इनके द्वारा तैयार की गई एक विधी थी, फ्रीडलफर्ड इनान ड्रांच की मृत्यू 25 मार्च 1867 को जर्मनी के हुरान ये इ इलाज में दवाई के रूप में किया जाता है, इन्होंने एक कार्बोले कमल की खोजबी की थी, जो एक तरकोल तेल का योगिक था, कार्बोले कमल को अब फिनॉल कहा जाता है, इन्होंने पायरो, रिसोलेकेसट, उरिन, और साइनोल, एनिलन, रासायनिक तत्वकी भी चास में इन्होंने अपनी एक पुस्तक भी लिखी जिसमें, इन्होंने पेपर क्रोम मेटोग्राफी के बारे में, विस्तरत जानकारी के साथ बताया है, पेपदार्थ जैसे काफी के लिए उप्योग में होने वाले कैफीन के पहचान का श्रे भी फ्रीडल फर्डिन आंड प्रांज को ही जाता है, तारकोल, एनिलन, नीला, पिरामिट, छेनुलन, थाइमोल और एट्रोपीन आदीखी की पहचान का श्रे भी इन्हें ही जाता है, सान 1855 में फ्रीडल फर्डिन आंड रंज ने ये सबसे पहले लिस्गान, रिंग का पता लगा दिया था,